हेलो फ्रेंड्स, आज मैं आपको The Case of Itvang Homicide ये 2009 की मिस्ट्री क्राइम मूवी एक्स्पेंट करने वाला हूँ ये चुब मूवी है, ये एक ट्रू स्टोरी है हमारी मूवी इत्वान में 1997 में स्टार्ट होती है मूवी स्टार्ट होती है और हम देख सकते कि एक लड़के का ट्वालेट में मुर्डर हो जाता है राद में फिर पुलिस क्राइम सीन पर पोच्चते है इस क्राइम के कोट अपॉंटेड लॉय जिनका नाम है प्रोस्टुकिटर पार्क ये सुबाँ पर उस क्राइम सीन पर आते है पार्क पुछते हैं कि विक्टिम कौन था उन्हें बताया जाता है कि एक कॉलेज का सीनियर था जो अपनी गल्फरेंड के साथ यहां आया हुआ था राच साड़े दस बज़े उसका यह मर्डर हुआ है टॉलेट में मर्डर हुआ है तो पार्क वहाँ जाकर देखते हैं पर वहाँ सब कुछ साफ हो चुका है पुलिस वहाँ राद में ही पहुचे थे इस होटेल के ओनर ने उन्हें कहा था कि सुबह उन्हें फिर से होटेल उपन करना है इसी वज़े से जल से जल उनने सब फोटोज वेगरा क्राइम सीन की ले ली और सब चीज़े साफ कर ली टॉलेट यानि मर्डर का क्राइम सीन ये पूरी तरह से साफ हो चुका है यानि किसे और एनलाइज भी नहीं कर सकते पार्क फिर भी इस पूरी जगा को एनलाइज करते सिंग के नीचे उन्हें बलड पड़ा हुआ दिखता है वो वंडर करते कि टॉलेट और सिंग इन दोनों में डिस्टन्स है तो इतनी दूर तक बलड आया कैसे जब डिसकुशन होती है तब हमें हमारे विक्टिम के बारे में पता चलता है विक्टिम का नाम जो जग फिल था उसकी फैमिली में वो अकेला ही लड़का था उसके फादर ड्राइवर थे वो कॉलेज में था तो मेहनत करकर पैसे कमा कर फीज देता था जिस रात उसका मर्डर हुआ तो अपनी गल्फरेंड के साथ उस होटेल में वो आया हुआ था हमें उस रात का फ्लैश बैक दिखाया जाता है जोंग फिल अपनी गल्फरेंड के साथ हैंग आउट कर रहा था गल्फरेंड घर जा रही थी जॉंग फिल को girlfriend के साथ और भी time spent करना था तो वो भी उसके साथ गाड़ी में चड़ गया ये दोनों फिर hotel में आया है कुछ drinks इन्हों ने लिये hotel में ही जॉंग फिल जब toilet गया तभी उसका murder हो गया बहुट time हो गया पर फिर भी जॉंग फिल बहार ही नहीं आया उसकी girlfriend उसका wait कर रही थी तो देखने के लिए गई और उसे directly जॉंग फिल की body ही मिली हम फिर से present देखते है जॉंग फिल की girlfriend सदमे में है girlfriend से ज़रा question पूछे जाते है उसे पूचा जाता है कि क्या कोई तुमारा पीछा कर रहा था क्या किसी से तुमारी दुश्मन ही थी girlfriend के बास इन सब question का कोई भी answer नहीं है इसके बाद mildry में एक suspect पकड़ा गया था जिसका नाम था Pearson CVI की investigation में Pearson ने अपने testimony दी कि उसने ही John Phil को मारा है और Pearson को police station में लाया जाता है directly CVI ने जो testimony ली है उसे वज़े से Pearson को punish नहीं किया जा सकता क्योंकि इस case की main inquiry Korean police ही करेगी यह जो Pearson है इसकी mother Korean थी और father American US Army को लगा कि Pearson एक suspect है इसे वज़े से उस वर investigation उननोंने की थी Pearson के पास अब पार्क आते हैं पाग को बताया जाता है कि Pearson हमेशा से अमेरिका में ही रहा है तो उसे Korean थोड़ी भी नहीं आती जब वो उसे investigation कर रहे थे तो उनने बहुत सारे problems आये है investigators को लगता है कि Pearson जोट बोल रहा है क्योंकि उसकी mother Korean थी थोड़ी दर में आर्मे से appointed एक लेड़ी आती है वो सब पुलिस से कहती है कि Pearson एक American citizen है investigation करते हुए कोई भी इसे तकलिफ नहीं होने चाहिए इसे आप handcuffs में भी नहीं रख सकते अगर Pearson चाहता है कि investigation चब चल रहे है तो उसकी family भी या हो तो ये भी होना चाहिए इन सब rules को पुलिस को follow करना पड़ेगा इसके बाद एक translator बुलाया जाता है सब question answer चलते है बाग पुछते है कि तुम उस रात उस hotel में थे तुमने जॉंग फिल को क्यों मारा क्या तुम उसे जानते थे Pearson कहता है कि मैं उसे नहीं जानता था बाग पुछते है कि या तुम्हारी कोई fight हुई थी पुछते है कि ऐसा कुछ भी नहीं हुआ मैं सिर्फ ट्वालेट गया और वहाँ पर उसका murder होते हुए मैंने देखा Pearson कहता है कि John Phil का murder उसके friend Alex नहीं किया था एलेक्स का पता भी पुलिस लगा रहे है पर दो-तिन दिनों से एलेक्स उन्हें कहीं भी नहीं मिल रहा Pearson की कपड़ों में blood था जो उसने गटर में fake दिये थे यह कपड़े पुलिस के पास है यह वो Pearson को फिर से दिखाते है गहते है कुछ भी सच होगा वो हम पता कर ही लेंगे इसके बाद नेक्सिन में हम देखते है कि एलेक्स और उसके फादर यह दोनों पाक के पास आते है एलेक्स पहले गायक था और यह खुद पाक के पास आ चुका है एलेक्स के फादर कहते है कि एलेक्स डर गया था वो सिर्फ देखने में बड़ा दिखता है पर फिर भी वो छोटा ही है फादर को लगता है कि एलेक्स एक मासूम बच्चे की तरह है वाग फिर एलेक्स से क्वेशन पूछना स्टार्ट करते है पाग एलेक्स से पूछते है कि उसकी एज क्या है वो कहा रहता था तो सब क्वेशन एलेक्स के फादर ही देते है आग कहते हैं कि एलेक्स को आंसर देने चाहिए यहाँ वाग के क्वेशन चल रहे है तो एलेक्स कहता है कि जो एक्चुल में हुआ था जो मेंन क्वेशन है यह आंसर करने के लिए मैं रेडी हूँ एलेक्स फिर बताता है कि उस रात हुआ क्या था हमें उस रात का flashback दिखाय जाता है जिसमें एलेक्स, पियर्सन और उसके कुछ friends हैंग आउट कर रहे थे उन्होंने कुछ बर्गर्स वगरा मंगवा है इन्हें कट करने के लिए कुछ भी नहीं था तो पियर्सन ने अपने pocket में से एक knife निकाली यही knife है जिससे जॉंग का murder हुआ था यह knife देखकर सब friends surprised होते हैं एक friend इस knife को देखता है तो उसका finger cut होता है पियर्सन यहां कहता है कि इस knife से मैंने किसी को step किया है अलेक्स बुचता है तो क्या वो मरा था तो पियर्सन कहता है कि मैंने देखा नहीं बाकी friends को smoke करना था तो यहां से वो चले जाते है इसके बाद जॉंग फिल टॉयलेट में गया और पियर्सन बोला तुम्हें मैं कुछ दिखाना चाता हूँ यह देखकर तुम्हें मज़ा आएगा पियर्सन टॉयलेट में गया एलेस के हाथ जरा खराब हो गये थे तो वो भी हाथ धोने के लिए अंदर गया वहाँ पर पियर्सन ने जॉंग फिल पर वार करकर उसे मार डाला थोड़ा सा बलड एलेक्स पर भी गिर गया अब यह जो सब कहे रहा था यह एलेस कहरा था यह सच है यह गलत यह कोई भी बता नहीं सकता एलेक्स और पियर्सन को एक साथ पिठाया जाता है इनसे पुछा जाता है कि मर्डर तुम दोनों में से किस ने किया है यह दोनों एक दूसरे पर ब्लेम करते है नेक्सिन में हम देखते है कि पाक अपने कलिक के साथ होते है कलिक उन से कहते है कि CID की investigation हुई थी वस investigation में Pearson ने बता दिया था कि उसने ही John Phil का murder किया है अब उन्हें और investigation नहीं करने चाहिए यह वो पाक को कहते है पाक कहते है कि CID के पास नहीं है हम ही है जो इस case की primary investigation कर सकते है Pearson ने क्यों कहा था कि उसने John Phil को मार डाला है तो यह पूछने के लिए पाक उसके पास जाते है Pearson कहता है कि मुझे Korean नहीं आती उस testimony में क्या लिखा था यह मैं पढ़ नहीं पाया और मैंने sign कर दी CID के लोग मुझे pressurize कर रहे थे अब उसरा आपके story Pearson सुनाता है जो सब Alex ने कहा था उसका सब opposite या हुआ है इस case में Pearson की कपड़ों में सबसे जादा खून था इससे explain करने के लिए Pearson कहता है कि Alex ने John Phil को जब मारा तो वो मुझे पर गिर गया था उसका बहुत सारा खून बह रहा था तो सब कुछ मेरे shirt पर आ गया मैंने फिर उसे push कर दिया Alex ने पीचे से war किया था इसी वज़े से उसकी कपड़े पर जादा blood नहीं आया यह सब पाग को समझाता है अब पाग भी इन सब चीजों को लेकर confused है forensic वालों के पास हो जाता है Pearson ने जो खा है क्या वो सच हो सकता है वो forensic वालों को बुच्छता है forensic वाले कहते हैं कि नेक पर हमला हुआ था नेक पर हमला होने से blood एक की direction में spray होता है अगर Alex ने murder किया है तो उसके कपड़ों पर कम blood है अगर blood एक की direction में spray हो रहा है और Alex का anger अलग है तो Alex के कपड़ों पर जाता blood नहीं आएगा ये चीज यहाँ explain हो सकती है यानि कि Pearson ने जो का है ये सच हो सकता है पाक और भी investigation करकर Alex को murder के लिए charge करते है Alex के फादर एक रीचाद में है ये बड़े बड़े लोगों को जानते है एक बड़ा सा lawyer को Alex के लिए hire करते है ये lawyer पाक से बात करता है कि Alex ने murder नहीं किया है वो खुद चल कर सामने आया था पाक उसकी कुछ भी बात मानने के लिए ready नहीं है जब Alex और Pearson दोनों से फिर से questions पुछे जाते है तो Pearson के बाद सब questions के सही से answers है Alex ने जो story कही है इसको भी वो सही से detail में नहीं बता सकता Alex को जादा कुछ याद नहीं है Alex को क्यों जादा कुछ याद नहीं है ये सब wonder करते है पाक का एक कलिक कहता है कि अगर उन दोनोंने drugs कियोंगे तो भूल सकते है कि उन्होंने murder किया था दोनों की intoxication report मगवाए जाती है और उसमें नल आता है यानि कि इन दोनोंने कोई भी drugs नहीं किये थे तो Alex को जादा details पता नहीं है तो ये बहुत ही suspicious है पाक और भी sure हो जाते है कि Alex नहीं murder किया है अलेक्स के फादर परिशानों थे उन्हें लगता है कि कुछ ना कुछ तो उन्हें करना चाहिए ये lawyer से कहते है कि हमें कुछ करना चाहिए पर lawyer कहते है कि आप हम wait ही करना पड़ेगा जब quote आएगा तब हम सब देख लेंगे फादर मानने नहीं वाले तो उन्हें idea आता है कि हमें एक lie detector test ले सकते है ये test code में admissible नहीं होगा पर फिर भी इन्हें तो बता चल जाएगा कि इसने ये murder किया था जब ये test किया जाता है तो Pearson इसमें pass होता है और Alex नहीं murder किया है ये इसमें prove होता है Alex के फादर पाक से मिलते है उन्हें रिश्वत देने के कोशिश करते है पर पाक मानने नहीं आले नेक्सिन में हम देखते है कि Pearson के एक friend को पाक बुलाते है इस friend ने अपने testimony में कहा था कि Pearson ने admit किया कि उसने ये murder किया है अब Pearson के friend से फिर से पाक question पुछते है फिर से पुछते है या अपने testimony में तुमने ऐसा क्यों कहा friend कहता है कि मैं बहुती confused था मुझे पता नहीं चल रहा था कि मुझे क्या कहना चाहिए उस राज सब friends जब table पर थे तब Alex और Pearson इन दोनों में से किसे ने कहा था कि चलो तुम्हें कुछ fun दिखाता हो यानि कि murder करने वाली थे तो ये बात किस ने कही थी ये पाक Pearson के friend से पुछते है friend confused हो जाता है और कुछ भी answer नहीं करता पाक को उसके superior office में बुलाते है वो कहते हैं क्या तुम sure हो कि Alex नहीं murder किया है पाक कहता है कि हाँ मुझे पता है कि Alex ही murderer है उसके superior उसे warning देते वो कहते हैं कि Alex के father की पहुच बहुत ही आगी तक है इसके बाद हम देखते हैं कि court start होता है इस court में lawyer Alex से बुछते हैं कि murder किस नहीं किया था वो कहता है कि ये Pearson नहीं किया है Pearson के बारे में कहता है कि वो एक January की तरह है उसे random violence करना अच्छा लगता है इस court में John Phil की mother भी है ये बहुत disturb हो जाती है और Alex को गालिया देने लगती है जब फिर इस hearing को यही खतम करवा देता है next hearing जब जलती है तो Pearson और Alex के friend को फिर से बुलवाय जाता है इससे पूचा जाता है कि जब Pearson ने knife निकाली थी तो इन knife किसके pocket में last थी यहाँ answer करता है कि Alex था जिसके pocket में knife थी पर फिर confid stalker कुछ भी नहीं बता था इनका और एक friend ने जो smoking करने के लिए stairs से उपर गया था जब murder हुआ तो Alex और Pearson दोनों डोल से stairs तक आये थे तो पहले कौन आया था इसकी argument होती है यह friend केता है कि वहले Alex आया था Alex का lawyer केता है कि murder करने के बाद उन पहले आया था और कौन बाद में इससे कोई भी फरक नहीं पड़ता पर पाक इस पर जोर देता है वह कहता है कि murder करने के बाद आदमी भागने के कोशिश करेगा तो जिसने murder किया है वह ही पहले जाएगा नेकसिन में हम देखते है कि Alex jail में है उसके फादर उसे मिलने के लिए आया है Alex को fast food पसेन है तो बहुत सारा लेकर आया है फादर को बुरा लग रहा है उन्हें लगता है कि Alex को उन्हें United States में ही रखना चाहिए था कोरिया में कभी भी लाना नहीं चाहिए था वो कहते हैं कि सब evidence तुमारे खिलाफ है और तुमारे friend भी तुमें ज़्यादा help नहीं कर रहे है एलेकस कहता है कि मुझे उन्हें दिखाना चाहिए था फादर सप्राइस्ट हो जाते है वो सोचते है कि यह कह क्या रहा है फादर को भी डाउट जाता है कि Alex ने शायद यह murder किया हो सकता है पर वो फादर है तो इससे ignore कर देते है नेक्स जब court चलता है तो forensic officer को बुलाय जाता है यह सर फैक्स court को बताते है और last में पाक उनसे बोचता है कि अगर आपको guess करना हो कि real murderer कौन है तो कौन हो सकता है forensic expert कहते है कि जिसने भी murder किया था वो बहुत ही strong था जोंग फिल से उसके height जादा थी और यह सब चीज़े ऐलेक्स में है ऐलेक्स जोंग फिल से उचा है और इसमें ताकत भी जादा है पाक के उपर इस case को लेखर और भी pressure बढ़ने लग जाता है जो भी situation है इससे clearly पता नहीं चल रहा कि Pearson ने murder किया था क्या Alex ने पाक अपने बच्चों के साथ water gun से खेल कर crime scene फिर से create करना चाते है पर फिर भी इन्हें कुछ भी पता नहीं चलता और एक hearing स्टार्ट होती है इसमें Alex के lawyer कहते है कि आपने कहा था कि Alex के height जादा है इसलिए Alex ने murder किया हो सकता है पर ऐसा नहीं है जब आदमी toilet करता है तो थोड़ा सा हो जुकता है इसी silly argument पर पाक और Alice के lawyer ये दोनों जगड़ थे है जच इन दोनों को chambers में लिकर जाते है और कहते है ये वेसे ये सब नहीं होना चाहिए ये case बढ़ा हो चुका है और इसे media coverage वेगरा सब कुछ मिल रहा है तो जच पर भी pressure बढ़ रहा है ये actual में murder हुआ कैसे था ये judge को फिर से देखना है सब arrange किया जाता है जिसमें Pearson, Alex, उसके lawyers और judge ये सब लोग toilet में आते है इस crime scene पर हुआ क्या था ये Alex और Pearson दोनों को बतानी के लिके दे है Alex ने कहा था यो toilet में हाथ धो रहा था पर ये toilet बहुत ही छोटा है अगर Alex हाथ धो रहा था तो toilet में कोई भी अंदर या बाहर नहीं जा सकता murder किस तरह से हुआ था इसके बारे में भी Alex जाद बता नहीं पाता जब Pearson से पुछा जाता है तो पूरे details में वो सब कुछ बताता है ये crime scene से exactly match भी करता है पाक इस case को लेकर disturb हो जाता है वो समझ नहीं पाता कि उसे करना क्या चाहिए वो Pearson और Alex इन दोनों को लेकर unsure है इसके बाद हम देखते हैं कि next hearing आती है इस hearing में CID के officer अपनी गवाई देते है CID के officer कहते है कि हमने Pearson को charge किया था इसके पीछे एक reason था Pearson अमेरिका में एक गैंग का member है एलेक्स के attorney court को बताते है ये जो CID officer है एक experienced officer है court को इनकी बात माननी चाहिए इसी hearing में Pearson और Alex का और एक friend आ गया आता है ये अपनी testimony और साफ साफ देता है वो कहता है कि जिस रात murder हुआ था तब एलेक्स के shirt पर बहुत ही खून था और वो मेरे पास आया मैंने उससे पूछा कि हुआ क्या है तो एलेक्स ने कहा कि मैंने एक आदमी का murder कर दिया है उसे करकर बहुत मज़ा आया अब इससे साफ साफ पता चल जाता है कि एलेक्स ही murder है पाक जजज से कहते है कि एलेक्स 18 years का है पर फिर भी एक हैवान है उसने सिब मज़े के लिए John Phil को मार डाला उसे maximum penalty यानि कि death penalty होनी चाहिए जज एलेक्स को उम्र कह देते है और Pearson ने थोड़े दिनों के लिए एलेक्स को cover किया था इसी वज़े से एक दिर साल की उसे सजा सुनाते है एलेक्स अभी में मानता नहीं वो कहता है कि मैंने murder नहीं किया है एलेक्स के फादर हर नहीं मानते कहते हैं कि मैं और कुछ न कुछ तो करूंगा ही वो फिर से high court में जाकर इस case को reopen करते है पर पहली बार जो हुआ था यानि कि murder किस ने किया है पियरसन ने या एलेक्स ने इस तरह से वो नहीं लड़ते है इस बार वो एक चीज को लेकर लड़ते है वो कहते हैं कि एलेक्स में murder किया है इसके पूरे evidence नहीं है एलेक्स ने मर्डर शायद नहीं भी किया है इस court की hearing होती है और एलेक्स innocent है ये प्रूव कर दिया जाता है जौंग फिल की मर्डर भी इस hearing में थी उसके बेटे की killer को छोड़ दिया है ये देखकर वो बहुत रोती है वो फिर पाक के पास आती है पाक को बोचती है कि हुआ क्या अगर एलेक्स ने मर्डर नहीं किया है तो Pearson ने किया है ये तो प्रू होना चाहिए था Pearson को भी सिर्फ एकी साल तक सजा हुई है ये सब गलत है पाक इस पर कुछ भी आंसर नहीं कर पाते पाक अपने superior के पास जाते कहते हैं कि इस case को face से reopen करना चाहिए वो और भी कुछ सबुद ला सकते है कि एलेक्स ने murder किया है पर उसके superior अब इसे मानने के लिए ready नहीं है उसके superior कहते हैं अगर हमने face से इस से reopen किया तो face से बड़ा problem हो सकता है पाक इस चीज को जाने दे कि उसके superior उसे advice करते हैं पाक कोई अच्छा नहीं लगता पर उन्हें मानना पड़ता है अब हम देखते हैं कुछ time गुजर चुका है एलेक्स free है और अमेरिका जाकर वहाँ वो पढ़ाई कर रहा है चुट्टियों में जब वो कोरिया आता है तो अपने lawyer से मिलने के लिए आता है वो lawyer का बहुत ही thankful है उसके साथ उसकी girlfriend भी है उसकी girlfriend उसे पुछती है कि तुम lawyer के पास क्यों आये थे किस trouble में तुम थे एलेक्स के lawyer ज़रा दूर थे पर एलेक्स इस question को क्या answer करता है यो सुनना चाते थे एलेक्स अपनी girlfriend को कहता है कि एक चीज मैंने मजाग मजाग में की थी उसी को लेकर help मुझे इन lawyer ने की थी lawyer को बता है कि एलेक्स ने murder किया है पर lawyer इस चीज को ignore कर देते है पाक को अभी भी लगता है कि जो हुआ वो बहुत ही बुरा हुआ पर फिर भी एक चीज की उन्हें खुशी है कि Pearson ने murder नहीं किया था और उसको उन्होंने बचाया है Pearson भी उन्हें thank you कहने के लिए आता है जब Pearson जा रहा होता है तो भी पाक को click होता है पाक उससे बुचता है कि तुम मुझे Korean में thank you कह रहे थे यह कैसे हो सकता है अगर Pearson को Korean आती है इसका मतलब है Pearson पहले से Britain कर रहा था Pearson कहता है कि जब मैं जेल में था तब वहां मैंने Korean सिखी थी लास्ट में मुवे हमें जरा confuse कर दिया हमें 99% तो पता है कि Alex नहीं murder किया था पर Pearson भी इसमें उतना ही सामिल हो सकता है जितना Alex उसमें था यह दोनों एक दूसरे पर ही पुरा हिल्जाम लगा रहे थे मुवे के लास्ट में जिस होटेल में murder हुआ था उस होटेल में पाक पोश्ट थे वहां का toilet हमेशा के लिए बन कर दिया गया है इस डोर के बीचे हमें फिर से जौंग फिल की बॉड़ी दिखाए जाती है यह रिप्रेजेंट करता है कि इस केस को पुरी तरह से दबा दिया गया है मुवी के लास्ट में हमें बताया जाता है कि Alex और Pearson यह दोनों अभी भी फ्री है इसी तरह से मुवी इंड हो जाती है इस मुवी में हम बहुत एक डार्क रियालिटी देखते हैं यही आज का वीडियो हम कतम करते हैं अगर आपको वीडियो अच्छा लगा तो प्लीज इस वीडियो को लाइक कर देजेगा मैं बहुत सारी मुवीज लेकर आते रहता हूँ तो प्लीज इस चैनल को सब्सक्राइब कर देजे और बेल इटोफिशन आइकोन दबना में मत भूले फिर से मिलेंगे और एक ने मुवी के साथ तब तके लिए थैंक्यो और आप अपने आपका खैल रखिये